प्रकृती बहुत सुंदर और अद्भुत है, इसके रंग निराले है। कभी-कभी प्रकृती ऐसे द्रिश्यों, सैयोगों या घटनायों का निर्मान करती हैं जो हमें हैरत में डाल देते हैं और सोचने को मजबूर कर देते हैं कि क्या यह सच में हैं या कोई सपना है। हम आ अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सकाइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सकाइब कर लिजिए। का पेर काफी उचा होता है जिसे नॉमली इंद्रधनुशी नीलगिरी का पेर भी कहा जाता है। यह नीलगिरी पेरों की एक मातरैसी किस्म है जो केवल न्यू ब्रिटेन, न्यू गिनिया, सीरम, सुलवेसी और मीदनाव में पाई जाती है। यूनीक मल्टीकल और बाग इ परत में बदलती जाती है जिससे पूरा पेर इंद्रधनुशी रंग में नजर आता है। तीन, अरिजोन की लहर जिसको वेव ओफ ओरिजिन के नाम से भी जाना जाता है। अमेरिका के नौत हिससे में परिया वेली में स्थित है। यह जगह संदूरी चटानों से घिरी हु चमकती हुई नीली लहरें, जैविक रोशनी असल सी क्रीचर्स द्वारा पैदा की जाती है। इस द्रिश्य से यह जगह धरती पर स्वर्गसी लगती है। रात को यह जगह दुनिया की सबसे रोमैंटिक जगह लगती है। पांच, मोस्को के उपर प्रकाश के स्थम्भों का बनना। यह द्रिश्य तब बनता है जब आकाश में बर्फ के क्रिस्टलों पर रोशनी परती है। यह रोशनी सूरज चंद्रमा और कहीं से भी आ सकती है। बर्फ के क्रिस्टलों पर जब रोशनी परती है तब यह क्रिस्टल आकाश में अलग दो कलाकृतियां बनाते ह 6. बोलीबिया की रिफ्लेक्टिव साल्ट फ्लेट यह एक हैरान कर देने वाला द्रिश्य है जिसमें आकाश और धर्ती मिलकर एक अध्भुत द्रिश्य बनाते हैं सलार दे उयुनी दुनिया की सबसे बड़ी नमक वाली सपार्ट जगह है यह जगह पानी से नहीं, पूरी तरह से नमक से धकी हुई है यह जगह आकाश के लिए शीशे का काम करती है 7. अंडरग्राउंड नेचुरल फाउंटेन, मेक्सिको मेक्सिको में ऐसे द्रिश्य देखने को मिलते हैं जिन पर विश्वास करना बहुत कठिन है यह अंडरग्राउंड नाचुरल स्प्रिंग यानी फाउंटेन भी उन जगहों में से एक है इनको सैनोत भी कहा जाता है यह एक नाचुरल गर्धा होता है, जो चुना पत्थर, लाइम स्टोन के नीचे गिरने से बनता है ज्वाला मुखी में बिजली और गर्जना ज्वाला मुखी के भयंकर तूफान को वोलकानिक रोशनी भी कहा जाता है यह तूफान असल में ज्वाला मुखी के बादल होते हैं, जो बहुत भयंकर बिजली पैदा करते हैं विग्यानियों का मानना है कि यह रोशनी तब पैदा होती है जब ज्वाला मुखी में पत्थर के टुकड़े उसकी राख आपस में टकराते हैं 9. पाकिस्तान में भूट जैसे दिखाई देने वाले पेड पाकिस्तान में जब बार आई थी तो लाखों की तादाद में मकरियां बार के पानी से बचने के लिए इन पेडों पर चर गई और इन पेडों पर जाल बिचा दिए क्योंकि बार का पानी काफी समय तक रहा इसलिए इन मकडियों ने पूरे पेड़ों पर ही अपने जाल बिछा दिये अब यह पेड भूतों की तरह दिखते हैं 10. कैंडली जील में पानी के नीचे जंगल यह धन से हुए और पानी के अंदर जंगल कैंडली जील का हिस्सा है यह जंगल 400 मीटर तक फैला हुआ है यह जगह हलमाती से 139 किलो मीटर दूर है यह जील लैंड्सलाइट से बनी हुई है जो की 1911 में अर्थक्वेक के कारण हुआ था यह बहुत ही खूपसूरत और आनंदमाई जगह है